Designing a customer driven marketing strategy, यानी कैसे हम कस्टमर्स को फोकस करके सिर्फ उनके लिए स्पेसिफाइड और फोकस्ड एक स्ट्रैटेजी डेवलप करें in order to serve them better. इस मकसद को हल करने के लिए there are various marketing management orientations जिनको हमें मद्देनज़र रखना पड़ेगा और इनमें से कोई एक या समटाइम्स हम इनमें से कॉम्बिनेशन ऑफ ओरिएंटेशन चूज़ करते हैं, कीपिंग इन व्यू कि हम क्या प्रोडक्ट बना रहे हैं या क्या सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और हमारे जो मारूजी हालात हैं, जो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, वो क्या है। तो आइए एक नज़र देखते हैं कि ये डिफरेंट ओरिएंटेशंस क्या हैं। They include production concept, product concept, selling concept, marketing concept and societal concept. Let's look at them one by one. Production concept से मुराद ये है कि the consumers will favor products that are available और highly affordable. यानी ये सोचना कि कस्टमर्स वो चीज़ें ख़रीदेंगे जो कि मौजूद हैं हर वक्त बाज़ार में और आ, उनकी प्राइस जो है वो उनकी पॉकेट के मुताबिक है, यानी आसानी से चीज़ें अवेलेबल भी हैं और आसानी से चीज़ें ख़रीदी भी जा सकती हैं फाइनेंशियली। तो ये इस मार्केट ओरिएंटेशन को अगर आप मद्देनज़र रखें तो ये पर्टिकुलर जो माइंडसेट है इसको हम कहते हैं प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट। दूसरे है प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट। प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट से मुराद ये है कि कंज्यूमर उन चीज़ों को फेवर करेंगे जिनकी क्वालिटी अच्छी है, जो अच्छा परफॉर्म करते हैं और जिनमें अच्छे या लेटेस्ट फीचर्स मौजूद हैं। तो इनको जो ऑर्गेनाइजेशंस फोकस करती हैं वो आ, अपनी जो एनर्जी है, अपनी जो एफर्ट्स हैं वो मुस्तकिल तौर पे लगाती हैं प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट के ऊपर, क्योंकि वो इस माइंडसेट से चलती हैं कि लोगों को बेहतर और कॉन्टीन्यूसली इम्प्रूव्ड वर्जन चाहिए। ये आ, हम आ, अगर इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को सामने रखें तो आप देखिए कि जितनी भी टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स हैं वो इसी को फॉलो करती हैं कि नए वर्जन, बेहतर वर्जन, बेहतर फीचर्स, ज़्यादा एफिशिएंट टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स वो मार्केट में लाई जाएं, उनको कस्टमर ज़्यादा फेवर करेंगे।
देन तीसरे नंबर पे है selling concept. The idea that the consumer will not buy enough of the firm's products unless it undertakes a large scale selling and promotion effort. ये एक और कॉन्सेप्ट है कि वो चीज़ें बिकेंगी, उन चीज़ों पे कस्टमर्स का फोकस ज़्यादा होगा जो कि कोई अपनी प्रमोशनल कैंपेन चलाएं। प्रमोशन कैंपेन के ज़रिए लोगों को कोई इंसेंटिव दें, कंज्यूमर को कोई मोटिवेशन दें, प्राइस के हवाले से, मे बी क्वांटिटी के हवाले से, मे बी एफिशिएंसी के हवाले से, और इसके अलावा वो मीडिया पे मौजूद रहें। मीडिया के ज़रिए लोगों को उनकी कैंपेन का पता चलता रहे और वो बार बार लोगों के जहनों में, लोगों की आंखों के सामने से वो प्रोडक्ट गुजरती रहें। तो ये ऐसी प्रोडक्ट्स होंगी जो कि कस्टमर की ज़्यादा तवज्जो हासिल कर पाएंगी और लोग उन चीज़ों को ज़्यादा ख़रीदेंगे। This is another mindset which is called selling concept. Then marketing concept, which is the idea that achieving organizational goals depends on knowing the needs and wants of the target markets. कि आपको ये मालूम हो कि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं regarding sales, regarding image development, regarding goodwill, और आप ये जानते हों कि आपकी टारगेट मार्केट क्या है, उस टारगेट मार्केट की नीड्स और वांट्स क्या हैं। हमने इसके ऊपर एक सैर हासिल बहस की कि नीड्स, डिमांड्स और वांट्स क्या हैं। तो इनको प्रॉपरली अंडरस्टैंड करके, इसको मुनासिब तौर पे समझ के, इनके मुताबिक आप अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी को डेवलप करें और जानें कि आपकी टारगेट मार्केट्स क्या है, वो कौन से कस्टमर है जिनको आपने फोकस करना है, ताकि उनके मखसूस जो ख्वाहिशात हैं और ज़रूरियात हैं उसको पूरा किया जा सके। And delivering the desired satisfaction better than competitor. और फिर उनके मुताबिक, उन ख्वाहिशात और चॉइसेस के मुताबिक जो अशिया आप बनाएं और उनको डिलीवर करें, वो उन अशिया से बेहतर हों जो अशिया और ख़िदमात आपके कॉम्पिटिटर्स इसी पर्टिकुलर टारगेट मार्केट को दे रहे हैं।
तो this particular concept, this mindset is called marketing concept. यानी अपने फोकस कस्टमर्स को जानें, उनकी नीड्स और उनकी वांट्स को समझें, उसके मुताबिक चीज़ें डेवलप करें और इस तरह से उनको इन चीज़ों को पहुंचाएं उनके पास कि ये सारा जो प्रोसेस है आपका आपके कॉम्पिटिटर से बेहतर हो, बेहतर प्रोडक्ट्स हों और बेहतर और आसानी से आपके कस्टमर्स तक पहुंच सकें। Then there is another one which is uh, societal marketing concept, which is the idea that a company should make good marketing decisions by considering consumer wants, the company's requirements, and consumers' long-term interests and society's long-run interests. कि आपने अपने ऑब्जेक्टिव्स, कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स को मद्देनज़र रख रहे हैं, कस्टमर की नीड्स को मद्देनज़र रख रहे हैं और जो अशिया उन तक पहुंचानी है उसमें आ, सिर्फ उनको वक्ती तौर पे खुश नहीं करना बल्कि उनके अपने लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट और जिस सोसाइटी में आप प्रवेल कर रहे हैं उस सोसाइटी के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट जो हैं उनको मद्देनज़र रखना है। मसलन कोई ऐसी चीज़ आप नहीं बनाएंगे, नहीं डिलीवर करेंगे जो कि मुस्तकबिल में उन कस्टमर्स के लिए नुकसानदेह हो सके, जो कि मुस्तकबिल में उस सोसाइटी के लिए, उस इन्वायरमेंट के लिए किसी हवाले से मुश्किलात का बायस बन सकें। जैसे आ, अभी प्लास्टिक्स के बारे में बात हो रही है कि प्लास्टिक्स का जो यूजेज है वो एनवायरनमेंट के लिए नुकसानदेह हो सकता है। इसी तरह और जो पैकेजिंग मटेरियल है उसके हवाले से बात हो रही है, बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं उनके हवाले से बात हो रही है। तो आ, हम एक सिर्फ वक्ती तौर पे ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप पे फोकस नहीं करेंगे बल्कि कंज्यूमर्स के साथ एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप पे और एनवायरनमेंट के साथ जो अपना रिलेशनशिप है उसकी जो सस्टेनेबिलिटी है उसको भी फोकस करेंगे।